Welcome to tech Gyan channel. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? तो आप सबको पता ही होगा कि Aadhaar card में date of birth केवल हम एक ही बार चेंज कर सकते हैं। दोबारा Aadhaar card चेंज करने पे हमारा Aadhaar card reject हो जाता है। तो जब Aadhaar card reject हो जाता है तब हमें एरर आता है, your Aadhaar update request has been rejected because you have cross the allow limit for date of birth update. इसका मतलब ये है कि आपके Aadhaar card में date of birth update करने की जो लिमिट है वो आपने क्रॉस कर दी है। तो इसी का Solution आप इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कैसे जब हमारी limit cross होती है तो उसे Aadhaar card को अपडेट किया जाता है। तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं। उसके लिए कुछ प्रोसेस है, सिंपल प्रोसेस है। प्रोसेस नंबर वन, आपको जाना है आपके नियरेस्ट आधार सेवा केंद्र। फर्स्ट, ये ऑनलाइन अपडेट नहीं होता है, आपको नियरेस्ट आपके आधार सेवा केंद्र पे ही जाना होगा। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस, स्टेप नंबर टू, आपको आपका ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट वहाँ पे लेके जाना है और एक Self Declaration Form आपको लेके जाना है। Self Declaration Form मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कीजिए और फिल कीजिए। या आप जब आधार सेंटर में जाएंगे तो उनके पास भी अवेलेबल होता है, वो भी आपसे भरवा लेंगे। तो Self Declaration Form की कोई टेंशन मत लीजिए, सिंपल है। प्रोसेस नंबर नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं, प्रोसेस नंबर थ्री। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक सिंपली एक ईमेल सेंड करना है और आपका Aadhaar card अपडेट हो जाएगा विद इन 45 डेज। 7 डेज से लेके 45 डेज में आपका Aadhaar card अपडेट हो जाता है। ऐसे केसेस में आपके Aadhaar card अपडेट होने के बाद आपको एक मैसेज आ जाएगा, आपका स्टेटस आ जाएगा, your Aadhaar has been generated. ठीक है, तो सिंपल प्रोसेस है, कुछ भी नहीं ज़्यादा मेहनत का काम है, एकदम सिंपल प्रोसेस है। तो देखते हैं step by step by step. Step number one, आपको आपके आधार सेवा केंद्र में जाना है। नज़दीकी आपका जो भी आधार सेवा केंद्र है आप वहाँ पे जाइए। अगर आपको नहीं पता आपके आधार सेवा केंद्र कहाँ पे नज़दीकी, तो आप सिंपली my Aadhaar dot U I D A dot G O dot in इस साइट पे जाइए। उसके बाद वहाँ पे एक ऑप्शन है लोकेट एंड एनरोलमेंट सेंटर, वहाँ पे क्लिक कीजिए, आपको आपका Aadhaar card नियरेस्ट मिल जाएगा, उसका पूरा एड्रेस वगैरह मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। स्टेप नंबर वन हमारा कंप्लीट हो गया, हमने आधार सेवा केंद्र में गए। उसके बाद आप लोगों को करना क्या है कि आपको Self Declaration Form फिल करना है। तो आपको डॉक्यूमेंट क्या लगने वाला है उसके लिए, बर्थ सर्टिफिकेट। तो बर्थ सर्टिफिकेट हमने हमारा ले लिए, बर्थ सर्टिफिकेट है वो ओरिजिनल होना चाहिए। और उसके बाद Self Declaration Form, जिसकी डिस्क्रिप्शन में मैं आपको पीडीएफ फाइल दे दूंगा, आप वहां से जाके डाउनलोड करके प्रिंट कर सकते हैं। आप देखते हैं ये Self Declaration जो फॉर्म है इसे फिल कैसे किया जाता है, सिंपल है, तो लेट्स चालू करते हैं। सबसे फर्स्ट यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे जो लिखा हुआ है मैं, यहाँ पे आपका पूरा नाम एंटर होगा।
यहाँ पे आपका पिताजी का नाम एंटर होगा, यहाँ पे आपका एड्रेस एंटर होगा, यहाँ पे आपका आधार नंबर एंटर हो गया। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अभी नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट नंबर वन, कुछ भी नहीं करना है। पॉइंट नंबर टू पे आपको क्या करना है, हमें यहाँ पे सही हमारी जो जन्म तिथि है, तो सही Date of Birth हमारी वो यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आधार नंबर वहाँ पे एंटर करना है वापस हमें, और जो गलत Date of Birth, मतलब जो अभी Aadhar card में आपकी Date of Birth डाली गई है रॉन्ग, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है सिंपली। उसके बाद क्या करना है, पॉइंट नंबर थ्री, उसके बाद आपको क्या मतलब यह कि प्रार्थी अपने आधार में पूर्व के गए अपडेट के बावजूद जन्म तिथि डैश डैश के स्थान पर जन्म तिथि अपडेट करना चाहता है। मतलब यहाँ पे आपको ओल्ड Date of Birth आपकी एंटर करना है, यहाँ पे new date of birth enter करना है। उसके बाद यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट लिखना है जो कि सिंगल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, बर्थ सर्टिफिकेट। यहाँ पे आपको सिंपली लिखना है जन्म प्रमाण पत्र। उसके बाद डायरेक्ट आपको सेकंड नंबर ऑप्शन पे आना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको टिक कर देना है। पॉइंट नंबर टू जो टेबल है, ये जो पॉइंट नंबर टू है, सिंपली यहाँ पे टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ को यहाँ पे आपको डेट ऑफ डेट डालनी है जिस डेट में आप एप्लीकेशन कर रहे हैं। उसके बाद आपके यहाँ पे वापस पूरा नाम डालना है, आपको साइन करना है। बस इतना कर दिया, आपका Self Declaration Form फिल हो गया। ये इंग्लिश मराठी दोनों फॉर्मेट में रहता है, डिस्क्रिप्शन में दोनों पीडीएफ दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कीजिए। इंग्लिश में भी आप फिल कर सकते हैं, आप हिंदी में भी फिल कर सकते हैं। उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शन है जो आपको आधार अपने ऑपरेटर, जब आधार सेंटर में आप जाएंगे तो उनको ये पता ही होता है, लेकिन अगर मालूम नहीं रहेगा तो जो डॉक्यूमेंट आपको सिलेक्ट करना है वो है self declaration for date of birth update. उसके बाद आपको उन्हें बोलना है कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो सिंगल पीडीएफ में स्कैन करके अपलोड कीजिए, जिसके अंदर फर्स्ट पेज होना चाहिए Self Declaration और सेकंड पेज होना चाहिए बर्थ सर्टिफिकेट, जो एक सिंगल पीडीएफ में होना चाहिए। हंड्रेड डीपीआई में स्कैन कीजिए, क्योंकि हमें जो उसकी साइज होती है अपलोड करने की वो होती है थ्री हंड्रेड केबी के अंडर में। तो आप आधार ऑपरेटर को आपको बता दीजिए, वो ये काम कर दीजिए, उनको ये मालूम भी होता है, तो उसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बस मैं इन्फॉर्मेशन के लिए आपने यहाँ पे डाल दिया। तो ये प्रोसेस अपना कंप्लीट हो गया। उसके बाद हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के। तो हमको करना क्या है, सिंपली आप आपको अभी आप ईमेल करना है। तो क्या कैसा ईमेल करना है, क्या, क्या करना है वो हम आगे देखते हैं। तो सबसे पहले आपको सारे पीडीएफ बना लेने हैं। तो किस किस की पीडीएफ बनाना है, नंबर वन एनरोलमेंट स्लिप जो आपको आधार सेंटर से दिया जाएगा, उसके बाद आपका Self Declaration Form, उसके बाद आपका ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट और फोर्थ नंबर पे आपका Aadhar card. इन चारों की एक सेपरेट पीडीएफ फाइल बनाना है जो कि क्लियर होना चाहिए। अच्छा 200 300 डीपीआई में स्कैन कीजिए, अच्छा क्लियर स्कैन होना चाहिए। उसके बाद आपको भेजना कहाँ पे ये, तो देखते हैं। सिंपली आपको भेजना है इन एड्रेस पे। ये जो इतने EMAIL ADDRESS आपके मैंने दिया है, इन एड्रेस पे ये मेल सेंड हो जाना चाहिए। तो ना यहाँ पे आपके टू में आप जितना मैंने EMAIL ID आपको बताया है वो सब मेल आईडी यहाँ पे आपको डालना है।
तो देखते हैं मेल भी कैसे।
टेंशन मत लीजिए, मैं मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये सारे आप वहाँ से कॉपी करके डायरेक्टली यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट में लिखना है आपको date of birth limit cross, simply date of birth limit cross. Okay, यहाँ पे लिखना है dear sir, my Aadhaar date of birth limit cross, but I want to change my date of birth as per my birth certificate, so kindly update as soon as possible. ठीक है, उसके बाद यहाँ आपको लिखना है अपडेट रिक्वेस्ट नंबर, मतलब जो आपको एनरोलमेंट स्लिप दी गई रहेगी आधार सेंटर से, वो यहाँ पे उसके ऊपर एक नंबर होता है अपडेट रिक्वेस्ट नंबर चौदह अंकी, वो यहाँ पे एंटर करना है, डेट और टाइमिंग एंटर करना है। नेम पूरा टाइप कीजिए, date of birth type कीजिए जो आपकी सही है, एड्रेस पूरा टाइप कीजिए, मोबाइल नंबर टाइप कीजिए। मोबाइल नंबर आपका चालू ही देना क्योंकि आरओ ऑफिस कभी कभार आपका रीवेरिफिकेशन के लिए कॉल कर सकता है। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है इनक्लोज डॉक्यूमेंट, ये चार जैसे मैंने आपको बताया गया, birth certificate, Aadhaar card, self declaration और अपडेट रिसिप्ट। और सिंपली अटैच डॉक्यूमेंट पे क्लिक कीजिए, जो आपने सेपरेट पीडीएफ फाइल इन लोग के बनाए हैं वो यहाँ पे अटैच कीजिए और सेंड पे क्लिक कीजिए और वेट कीजिए, 45 डेज के अंदर आपका अपडेट सक्सेसफुल हो जाएगा।